तरह लिए दूसरे इने के पहली गेंट अफसार के और सामें खिल दिया चार रण के लिए बाइट से बाहर है उनको यह लश्ट दिया है अधर से दूसरा लेकर अफसार फिर द्रेकत्मों से बढ़ता हुआ राइट आर्म वबार्दा इस्टाम और इस तरह से बॉल गुर्लत से पर अफसार यहां फिर द्रेकत्मों से फिर से उंचा सोट उठाया है और यहां देखिए अच्छा सोट कि एक पर वह सबस्क्राइब को इस बहुंचा सब्सक्राइब कर चले अफसार आहां तो अब फिर से आपर अगा तो अगा और इस बार जाने दिया बिकेट की में पार का पहला और अपने इसमेल का और यहां फिर से ओफसार के पहली अवर की समात्स रण यहां पर एक ओवर अफसार जी आये थे यहां दूसरा ओवर की सुर्वात पहली गेन बहुती सुन्दर गेन फिर से बोलर चले दूसरी बोल लेकर और यहां पर दूसरा ओवर कर तीसरा गेन में चार रन इस बार इसी नुक्सार पर यहां पर सिंदू अगले गेन के सार फिर से उचा सोट उठाया है यहां पर लॉंग लेक से शेर अंके जिए बहुत ही उचा सोट यहां पर राउंड दा इस्टाप आता हुआ यहां पर बॉल इंपोजिशन चैल्ज और इस तरह से यहां पर एक असान हलके बने हाने हाथों से फॉल घृला है अऌत फीर से आम पर फाइल रिफ कोजिशन में खेलने का यहां पर गराया अवर फील्ड रहा को यहार दूसरा अभर की अगली जेड़ है थि और चार्जए ग्रप जुच्प किया और ये पहला बिकेट गिरा नवाब चुक का पहला बिकेट का पतल होता हूँ है और बॉलिंग में जब से दूसरी बिकेट के लिए फ्राजूल पहली गेंद का सामना करेंगे और फिर से चुक ये वैलिट मैंट में तो और बीस एक बिकेट नुशाथ पर और बहुत इसंदर खिला है फिर से और फिर से आउट दूस्तरा बिकेडी गिरा नवाम चोका चाचा फिर से इनाम देखे जाते हुए इस अबर की पाई लीगें तारे के स्ट्राइक पर गेम को खेला है जब तक खिला इन इस तरह से पहली बार आये हैं लेफ्ट एंड का बेट्समें नवाप्सों के तरब से पहली गेंद का सामना करेंगे फिर से चले बोलर अगली बोल सामना करेंगे बेट्समें और फिर से चुके बेट्समें अगली बोल लेकर तयार बोलर लगातार चूक रहे हैं बैट सिमें इस बार सिद्धू चले और इस बार चूक रहे हैं रहान अगली बोल कर सामना करेंगे लगातार छे बोल खेल चुके हैं लेकिन कोई और इस बार चूक रहे हैं बैट सिंद्धू चले और बार पर फिलारे मौजूद काफी सांदार फिल्डू अगली बोल का सामना करेंगे रहान अपसार चले और इस बार चूक रहे हैं एक ही रन मिलेगा और बहुत ही सुद्धर उन्साद्या आए छे रन के लिए और इस तरह से बोल्ड कर दिये हैं अपसार में अपसी का इजार करते हुए अपसार काफी अच्छी के लिए रहे हैं और सामनी के तरह ठकिल दिया एक रन के लिए इस तरह से बाएं हट के बल्ले बाच सामना करेंगे अपसार का और फिर से गें को खेला आया पर जब तक खिला ले और अच्छी को खेला है लेकिन एक ही रन से संतुष्ट करना पड़ेगा बल ले बाच को लोगांग के खिलारी इस तरह से नहीं उपर के सुरुआज सामनी कूर खेला है लोगांगाफ के दिशा में एक रन पर मौजूद है इस तरह से अगली बॉल इससे पहले चोका जा चुकी है एक बॉल पर और सिंगल पर ध्यान देना होगा किस तरह से अगली बॉल इस तरह से अगली बॉल हाँ और देजी के साथ रन चुरा लचे पचीज गेलों पर चोवर रोनों की दरकार सामने है सद्दाम हुल डोस्क हावा में गेल नेकिन खिलारी से काफी दूर जब तक खिलारी पिल कर पाते हैं इक अला साथ वी ओबर लेकर इस तरह से साथ वी ओबर की सुरवाद दिपक पहली गेंद का ओ यह कॉटल मोर्ड के लिए बचे चोड़े की संभावडा और इस तरह से उंचा सोट उठाया है देखना है फिल्डर पहुंच पाते हैं और यह आउट बहुत ही सुंदर केच अपना प्राजबाद केच था एक सुन्दर सा केच यहां पर स्वीपर कबर चेतर से एक अच्छा जजमेंट था यहां और रब्तार रंग लगाते हैं इस बॉल को केच लिया इस अताम का एक खराब सॉट के माधर से आउट होते वे पैटार विकेट का करें और बहुत ही अच्छा गेंट फिर से अगली बोल और फिर से कोटेट बोल का चांस था यहां पर केच पर पर परते को भर में चौके की जवरत होगे और सबसे जरूरी बात जिस तरह दानिश जीवतार है देखे आपको यहां पर परतेक बॉल में स्ट्राइक चेंट करना होगा रुडेट करना होगा तभी आपको यह बोके बन सकते हैं और यहां लगता है और यहां पर लेक साइड में अगर देखना है यह 18 नवर के तूसरी के तुलाल बाबु तरब से एक आवन रुप्य का प्रसकार कि बहुत ही उचा सोट लगाया है और यह चक्का और देखना इस बोल पर और फिर से यह दूसरा चक्का क्या जी किया हरे हां टो ने दो बोल पर दो चक्का लग चुका है अब देखना यह एक चक्का आपने डाम करेंगे और यहां पर देखना कि है यह चक्का लगते हैं और लेकिन चुक है है और यह चार रन के लिए और यह चार बोल पर लगातार चार पॉंडरी निकली है इस तरह का मेच देखने के लिए फ्रेंड हमारे चैनल को इज़ डिस्कोर को जरूर सस्क्राइब करें साथ में अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना मुले अगली बोल इस तरह से नवाप चोक को आब दो अबर में 25 रन चाहिए जीत के लिए इस तरह से नम में अबर की चुरवाद आठ अबर में 73 रन है इस तरह यह इस तरह से नवाप चोक का इस को ओर अर बसक्ताइब में 47 रन चाहिए जीत के लिए देखना र्यांटु चै कर पाते हैं यह नम्मी अबर की पहली गेंद और फिरा है चार रन के लिए इस तरह से नम्मी अबर की दूसरी गेंद और नम्मा करेंगे रहां अब देखें अगला बॉल क्या करते है रहां वन चुकि नन स्ट्राइक पर है रहां टू और स्ट्राइक पर है रहां वाल दोनों रहां तीसरी बॉल का सामना करेंगे सुके रहां टू को स्ट्राइक दिया जाए ताकि यह नम्मा अबर परगती में होना है अगली बॉल क्या कर पाते है रहां वाल और इसकर से मोड दिया है अफसार फिल्ड किया और इस बार यहां पर गेकिनकंग का पुरुजकार आ रहा है और नोट करेंगे सामने है रहां टू और रहां से एक रहां लेकिन नए एक ही रहां से संतुष्ट करना पड़ेगा इस तरह से आप नवाप्चों को साथ बोल पर बीस रहां चाहिए जीत के लिए यहां बीस बार की अंतिम गेंद सामना करेंगे रहां वन जो बाएंहां के बेट्समेंने देखना है और यह आउट और यह आउट हो गे यहां पर पर बाल गई है और इस तरह से आउट यह रहां भी आउट यह रहां बीए प्रेसर यहां पर है अब यहां पर आए है उतके इस्तान पर अब नए बैसमें आए हैं अब आए हैं सर्ताज अब नवाब चोक को चार बोल पर 19 रंचे यह जीत के लिए देखना है क्या कर पाते हैं बाएंहां से बोलिंग और इस तरह से यह अब तीन गेंट में 19 रंच चाहिए जीत के लिए नवाब चोक को बोलर चले बहुत उस्साइद बोलर देखना हैं क्या कर पाते हैं बैसमें और इस तरह से उचा सोट उटाया आए लेकिन कोटन बोल्ट का चांस है बोलर के पास और यह आउट हो गए अब दो गेंट की खेल बची हुई है दो गेंट मूनीस रंच चाहिए जीत के लिए बहुत ही सुन्दर सोट आला दर्जा का सोट लेगिन एक ही रंच सांदूश करना पड़ेगा बल्लेवाज को और इस पारी की अंतिम गेंट लगभख मैंच जीत चुकी है इस्टार कलब कोई गन्या और इस तरह से यह जीत लिया इस्टार कलब ने मिच्च आरिया इस्टार कलब